राम राम साप लोग कैसे हैं गर्मिया आती ही न मैं जो आज रेसिपी बनाने जारी वीक में एक पर बनाती हूँ जरूर क्योंकि हमारे घर में सभी का ये फेवरिट है तो मैं मटकी में आज बना रही हूँ तो मैंने सबसे पहले यहाँ पर लिया है दूद आपको लेना है फूल क्रीम दूद तो मैं यहाँ पर एक लीटर फूल क्रीम दूद ले रही हूँ पर मेरे से एक गलती हो गई थी मेरी मटकी छोटी हो गई थी और दूद जादा हो गया दही लेने के बाद उससे क्या करेंगे एक छनी में रख देंगे ताकि दही का एक्ष्ट्रा पानी ये अलग हो जाए तो 15-20 मिनट पहले ये काम करना है आपको और यहां लिया है मैंने एक दूसरा वर्तन और क्या करना है दूद को थो हमें पकाना ही ये दूद को हमें आधा क करना है जितना दूद उसका आधा हमें करना है तो एक लिटर है तो आधा लिटर करना है एक लिटर के हिसाब से में एक कप यहां पे चीनी ले रही हूं चीनी को हमें मिल्ट करना है ध्यान है चीनी को हमेशा मीडियम टू लो फ्लेंप मिल्ट करें ताकि इसमें कड़वाहा ना रहा है तो आप समझ गए होंगे मैं आज क्या बनाने वाली मिस्टी दही बंगाल का फेमस है तो गर्मियों में तो सभी का साथ फेवरेट हो एक बर बनाएंगे अगर बहुत लोग नहीं बनाये हो तो एक बर जरूर ट्राइ किजिएगा यह फेवरेट हो जाएगा जब च इस तरह से में डाल है इसी तरह से आपको भी डालना है गरम जो चीनी है मतलब गैस पे चल रहा है अभी गैस चालू ही रखना है दूड डालते समय देखिए अच्छे से मिल गया है तो मैं यहाँ पर गैस को अब बन करूँगी गैस आप पहले बन करके दूड मिलाएंगे तो अच्छे से मिक्स नहीं होगा क्योंकि चीनी यह जल्दी से जम जाएगा इसलिए ध्यान है हमेशा गैस को चालू करके और हमें फिर उसके बाद इस मटकी के अंदर डाल देना है अगर आपके पास मटकी नहीं हो तो आप कोई भी वरतन में बरा सकते हैं पर मटकी से एक अब जैड़ कीशा परिए अच्छे से जल सकते हैं इस रावस आपकाने पर मटकी फेटना है नहीं है अच्छे से दही को फेटना है और उसकी से दूद है कि आशी कीशा तरह मिल दालना है गाता के अच्छे से अिल जाएगे हमें पहले ही दही को मटकी में नहीं डाल देना है हमें पहले इसमें दही के अंदर दूर डालना है अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसके अंदर डालेंगे न तो अच्छे से चारो तरफ मिक्स हो जाएगा तो देखिए इस तरह से हमें डाल देना है मटकी में फिर से और ध्यान रहे जैसे हम नॉर्मल दही जमाते हैं तो हलका गुन-गुना रहता है उससे ज़्यादा थोड़ा गुन-गुना होना जीए और इसमें थोड़ा दही का कॉंटिटी ज़्यादा लगता है बस आपको दो बहुत ज़्यादा है पर आप क्या करेंगे ना उलिन कपड़े में इस तरह से ढख के और हम नॉर्मल दही तो तीन से चार गंटे में गर्मियों में जम जाता है पर यह दस से बारा गंटे आपको रखना है लपेट के ताकि अच्छे से जम जाए तो दस से बारा गंटे बा होती जादा टेस्टी बन के तयार हुआ था फ्रेंट्स एक बार आप जरूर ट्राइ किजिए गार वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें बाई बाई